हेलो दोस्तों तो देखिए मैंने चॉकलेट बाउल में ले लिया और butter और इसे अच्छे से मैं मेल्ट करूँगी। तो देखिए मैंने इसे तीस तीस सेकंड करके दो बार के बैच में मेल्ट करके ला दी। इसमें butter और चॉकलेट दोनों साथ में जाएगा। मैंने यहाँ milk था लिया है milk chocolate compound. आपके पास डार्क हो तो डार्क ले लेना, फिलहाल मेरे पास milk ही था, डार्क नहीं था। तो मैंने यहाँ ब्राउन शुगर लिया है, सारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिख दूँगी, आप वहाँ जाके देख लेना। इसे भी इसे मैं अच्छे से मिक्स करूँगी, मिक्स करके बगल में रख दूँगी। ब्राउन शुगर मैंने इसलिए डाला क्योंकि मेरे पास डार्क कंपाउंड चॉकलेट नहीं था, तो मुझे डार्क लाना था। आपके पास ब्राउन शुगर ना तो नॉर्मल sugar powder लीजिए, पिसी हुई पाउडर शुगर लेना। यहाँ मैं नाप के टी बी एस पी यानी बड़ी वाली चम्मच टी बी एस पी होती है ना, जो बेकिंग काम करते हैं उसे पता होगा, चाहे बड़ी वाली चम्मच खाने का होता है, उससे मैंने तीन चम्मच लिया। वैसे भी बेकिंग का काम और T S P T T B S P नाप के लिए तो सबसे बेस्ट होता है। तो मैंने half T B S P vinegar लिया था और तीन टी बी एस पी मैंने दूध लिया था। अच्छे से मिक्स करके मैंने उसे बगल में रख दिया। अब मैं यहाँ ड्राई चीज़ ले लूँगी। तो मैंने ड्राई चीज़ में Maida को पहले से छान के ले ली थी बाउल में। उसमें वन टी बी एस पी मैंने डार्क cocoa powder, क्योंकि मैं बता ही रही हूँ कि मेरे पास डार्क कंपाउंड नहीं था, तो हर चीज़ में मुझे डार्क कलर लाने के लिए मैंने डार्क लिया है cocoa powder. आपके पास नॉर्मल cocoa powder हो तो नॉर्मल ले लीजिए, मेरे पास डार्क था तो कलर लाने के लिए मैंने डार्क ले लिया। यहाँ मैं एक बड़ी बाउल में पूरी ले लूँगी, जो शक्कर मैंने मिक्स किया था चॉकलेट butter, इसे बड़ी बाउल में ले लूँगी। आपके पास बड़ी कांच की बाउल हो जो ओवन में जाए, गर्म हो जाए, चॉकलेट मेल्ट हो जाए, तो शुरू में आप उसी उसी बड़ी बाउल में ही मेल्ट करिएगा ताकि दो तीन बाउल नहीं होगा। फिर क्या करेंगे, जो अपनी milk को रखे थे फाड़ने के लिए कडल करके, यानी उसे डाल देंगे हम चॉकलेट butter और शक्कर में। फिर अच्छे से इसे विक्सर से विक्स करेंगे, ये बैलून विक्सर बोला जाता है, तो इसे अच्छे से विक्स कर लेंगे एकदम में अच्छे से, मशीन बीटर नहीं लगाना, बस बैलून विक्सर से विक्स कर लेना। इसके बाद इसमें क्या करेंगे, हाफ टी एस पी में डालेंगे हम vanilla essence. तो मैंने half T S P vanilla essence डाल दिया, फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद क्या करेंगे, ड्राई चीज़ों में लिक्विड डाल देंगे, फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसकी एक बॉल बना लेंगे, यानी डो बना लेंगे। तो cocoa powder और Maida को मैंने छान लिया, यहाँ मैंने लिया है baking powder. और मैं बना रही हूँ ब्राउनी कुकीज़। ब्राउनी कुकीज़ बहुत टेस्टी लगती है, मैंने बना के रखा और देखना जैसे मेरे बच्चे आएंगे देखेंगे कि ब्राउनी कुकीज़ रखा है, फटाफट दोनों हाफ हाफ बांट के लेकर चले जाते हैं, चाहे दस बन जाए बीस बना लो, जितना बना लो, आधा आधा बांट के वो ले लेते हैं, पहले ही रख लेते हैं। तो मैंने ड्राई चीज़ों में ऊपर से लिक्विड चीज़ डाल दी और फिर अच्छे से इसे मिक्स करेंगे, क्योंकि उनको पता है कि मम्मी जहाँ बेकिंग का कोई चीज़ बनाई, अगर कोई आया बच्चा घर में तुरंत बांट देंगी, इसलिए वो लोग तुरंत लेके भाग जाते हैं, जो उनकी पसंद की ज़्यादातर चॉकलेट का हो। तो मैं ड्राई चीज़ों के ऊपर लिक्विड डाल दूँगी, फिर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो मिक्स जब करेंगे ना तो आपको लिक्विड दिखेगा कि इसकी कुकीज़ बनेगी कैसे। फिर भी वो बताती हूँ मैं, पहले अच्छे से इसे मिक्स करिए, बहुत अच्छे से इसे मिक्स करिए। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया और मिक्स करने के बाद क्या करूँगी, मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी। जब अच्छे से पूरी सेट हो जाएगी, मानिए अगर कम से कम आधा घंटा मैंने रखा था।
तो ये सेट हो जाएगा ना, फिर इसकी बॉल बनेगी, क्योंकि ब्राउनी कुकीज़ है तो ब्राउनी कुकीज़ पूरी सेट होने के बाद ही बनती है। और इसे जब आपको खाना हो तो बहुत बच्चे मतलब मेरे ठंडे खाते हैं, पर मुझे खाना हो तो मैं थोड़ी सी इसे दस सेकंड गर्म कर लेती हूँ, फिर मैं खाती हूँ इसे। तो मैं इसे फ्रिज में रख दूँ और रखने के सेट होने के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए अच्छे से सेट हो गया था। जो ट्रे है ना, मैंने दो दिन पहले इसमें बनाया था कुकीज़ कुछ घर के लिए, तो वही पेपर में ट्रे रखी थी संभाल के ओटीजी के अंदर, तो उसे पलट दी साफ करके, फिर उसी में मैं बना रही हूँ। तो देखिए पूरी सेट हो गई, इतनी अच्छे से सेट हो गई कि चिपक गया है। तो इसे चम्मच से मैं पूरा छुड़ा लूँगी। चम्मच से छुड़ाने के बाद इसे अच्छे से एक गोले बना लेंगे, एक ही साइज़ का बनाना आपको कोशिश करना। तो मुझे आधा तो मैं फटाफट बना लेती हूँ, तो देखिए एक साथ में दो दो बनाती हूँ। तो ऐसे गोले एक साइज़ के बनाना, मैं टोटल ऐसे बना के फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने टोटल बना लिया और लास्ट में छोटी सी बची थी भी कहीं रख दूँगी। तो इसे सेट करना याद रखें, कुकीज़ में कम से कम आधा एक इंच गैप चाहिए, नहीं तो जब पूरी बेक होती है ना तो फ्लेट हो जाती है, तो चिपक जाती। देखना लास्ट में आपको एक दिखाऊंगी, एक चिपकी गई थी, जो कोने वाली है ना चिपक गई थी। तब एक दो के लिए ओटीजी, दूसरा तो मैं ट्रे नहीं करूँगी ओटीजी में डालने के लिए। और हल्के हाथों से इसे प्रेस कर दीजिए। हल्के हाथों से इसे प्रेस करने के बाद मैं क्या करूँगी ना, आइसिंग शुगर बस डेकोरेशन के लिए, घर में हो तो पाउडर शुगर मत लेना, आइसिंग शुगर को छन्नी से छान के थोड़ी सी ऊपर से डाल सकते हैं, तो थोड़ा देखने में अच्छा लगता है। पर मैंने कम ही डाला था क्योंकि अगर ज़्यादा डाल दूँ ना तो बच्चे पसंद नहीं करते। मैं आपको बस बता रही हूँ कि डालना हो तो अगर ऊपर आपको वाइट वाइट चाहिए ना तो थोड़ा ज़्यादा डालिएगा, नहीं तो वो पूरी मतलब बेक होती तो दिखती नहीं है कि इसमें शुगर है। तो आइसिंग शुगर थोड़ी सी मैं डेकोरेशन के लिए डाल दूँगी। फिर इसे बेक करूँगी। बेक बेक में करूँगी 180 डिग्री पर 25 मिनट से लेकर 30 मिनट तक। तो देखिए अच्छे से बेक हो गई। देखिए दिख रहा है ना कुछ कुकी चिपक गई हैं, इतनी अच्छी कुकी बनी है क्रिस्पी, क्या बताने को। तो देखिए आपके सामने मैं तोड़ के दिखा दी। चलिए फ्रेंड, कल मिलते हैं नई नई वीडियो नई रेसिपी के साथ।